नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S Exam Prep IAS Hindi के यूट्यूब चैनल पर। आज है 16 जनवरी 2023। आज हम लोग देखेंगे कि हमारी प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से कौन-कौन से प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। सबसे पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा Prashant ring of fire, Pacific ring of fire के नाम से भी इसको जानते हैं, इस पर स्थित है। ये चार पांच लोकेशंस आपके सामने दे रखी हैं, इसको ध्यान से देखिए और इस क्वेश्चन को लगाने का प्रयास करिए। तब तक मैं आपको बताता हूं ये न्यूज चर्चा में क्यों है। जैसा कि आपको पता है, लास्ट ईयर पैसिफिक आइलैंड का एक नेशन है, उस नेशन का नाम है टोंगा। तो इस जगह पर एक वॉल्केनो यानी कि ज्वालामुखी का इरप्शन हुआ था। उसके बाद से यहां पर ऐसा देखा गया कि जो यहां पर कोरल रीफ थी इस देश के तट के किनारे, उसमें भी अभी कोई बहुत ज्यादा मात्रा में बढ़ोतरी नहीं हुई है। अब जरा इसकी लोकेशन के बारे में जानते हैं। तो देखिए, जो ये टोंगा आइलैंड है ना, टोंगा देश कह लीजिए, ये आपको कहां मिलेगा, ध्यान से देखिएगा इस मैप को। यहां पर आपको ऑस्ट्रेलिया देश मिलेगा, यहां पर पपुआ न्यू गिनी के जस्ट ईस्टर्न साइड पे आप देखोगे तो सोलोमन आइलैंड मिलेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट लोकेशन है। वनाउतु बहुत ज्यादा चर्चा में था कॉप 27 के अंतर्गत, आपको पता होना चाहिए इसके बारे में भी। यहां पर आपको मिलेगा टोंगा। ये जो टोंगा देश आपको मिलेगा ठीक ऑस्ट्रेलिया के इस दिशा में मिलेगा। यहां पर न्यूजीलैंड है, तो ऐसे आपको याद रहेगा। ये तीनों लोकेशंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अब बेसिकली जो टोंगा आइलैंड है, इसमें कई सारे आइलैंड्स हैं, इनके मिलके, इससे मिलकर ये बना हुआ है। टोटल अगर पॉपुलेशन की बात करें तो 1 लाख के आसपास इसकी पॉपुलेशन मिलेगी। राजधानी है नाकू अलोफा। तो यहीं पर अब देखिए, ये जो पूरा लोकेशन है ना, ये पूरा एरिया, ये पूरा एरिया आता है पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में। इसी को ध्यान से इस ग्राफ में जरा देखो तो ये ऑस्ट्रेलिया है, इसके ऊपर ये पपुआ न्यू गिनी है। ये पैसिफिक रिंग ऑफ फायर आप देख रहे हो, जो ये रेड कलर से मेंशन है यहां पर, ये वाला जो भी एरिया है ये बहुत ज्यादा सेंसिटिव रहता है, चाहे आप वॉल्केनो की बात कर लें या आप अर्थक्वेक की बात कर लें। जाहिर सी बात है, जहां पर भी वॉल्केनो आएगा, ज्वालामुखी का इरप्शन होगा, वहां पे अर्थक्वेक आने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं। तो ये देखिए टोंगा ट्रेंच लिखा हुआ है, तो यहीं पे टोंगा आइलैंड आपको मिलेगा और इसी के ऊपर थोड़ा सा आप देखोगे तो सोलोमन आइलैंड भी मिलेगा। वापस लौटते हैं अपने प्रश्न पे। तो पहला यहां पर ऑप्शन आ रहा है कोमोरोस। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि कोमोरोस जो है ये पैसिफिक ओशन में ना होके ये कौन से ओशन में है, इंडियन ओशियन में है। और ये इंडियन ओशन में आपको कहां देखने को मिलेगा, जब आप हमारे प्यारे भारत को देखते हो तो यहां पर आपको एक देश देखने को मिलेगा जिसका नाम है मेडागास्कर। ठीक है, तो मेडागास्कर जब आप देखेंगे तो मेडागास्कर के जस्ट ऊपर यहां पर दिखेगा आपको कोमोरोस। यहीं पर आपका अफ्रीकन महाद्वीप भी स्टार्ट हो जाता है, तो इसके पास भी आपको देखने को मिलेगा। तो जाहिर सी बात है ये वाला ऑप्शन तो हमारा नहीं हो सकता। ग्वाटेमाला मोस्ट इंपॉर्टेंट कंट्री है, ये आपको देखने को मिलेगा। इसको आपको मैप में दिखाता हूं। जैसे आप ये देख रहे हो, ये आपका नॉर्थ अमेरिका है, ये वाला साउथ अमेरिका है। तो मैक्सिको के नीचे यहां पर जो लोकेशन है, जी मैं नोटिस कर रहा हूं, इसको मैप में एक बार जरूर देखिएगा, यहीं पर आपको ग्वाटेमाला देखने को मिलेगा। पेरू की बात करेंगे तो ये भी आपको दक्षिण अमेरिका में देखने को मिलेगा इस तरफ, ठीक है। इसी के ऊपर आपको इक्वाडोर कंट्री देखने को मिलेगा, यहां पर आपको बोलिविया देखने को मिलेगा, इसके जस्ट नीचे आपको चिली कंट्री देखने को मिलेगा। तो ये भी एक तरीके से पैसिफिक ओशन का पार्ट आ जाता है। सोलोमन आइलैंड की लोकेशन मैंने आपको बताई, टोंगा की लोकेशन मैंने आपको बताई। तो यानी कि ध्यान से आप देखोगे तो ये चार ऑप्शंस यहां पर सही हैं जो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में आते हैं। तो इस वजह से इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी। केवल दो तीन चार पांच। कोमोरोस जो है वो इंडियन ओशन का पार्ट है, ये पैसिफिक रिंग ऑफ फायर का पार्ट नहीं है। अगला प्रश्न एमवी गंगा विलास के संबंध में है। ये बेसिकली क्या है, ये एक क्रूज शिप है। इसको बोला जा रहा है कि वर्ल्ड का सबसे बड़ा क्रूज शिप है। इसके बारे में ये आपके सामने कथन दे रखे हैं। कौन से कथन यहां पर सही है इसके बारे में आपको विचार करना है। एक बार जरा इस न्यूज के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो आपको पता है कि 13 जनवरी को बनारस के अंदर से हमारे प्रधानमंत्री के द्वारा इस क्रूज शिप का इनॉग्रेशन किया गया। जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं हमारी परीक्षा की दृष्टि से वो जान लेना इंपॉर्टेंट है। देखिए ये वाराणसी से होके और इसका लास्ट यहां, ये तो इसका सोर्स हो गया, ठीक है। अब इसका डेस्टिनेशन क्या होगा, जहां तक इसको पहुंचना है, तो डिब्रूगढ़, यानी कि कहां पे, आसाम में। और ये पूरा रूट इसका रहेगा। तो ये सब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो शहर हैं वो इस रूट पे पड़ेंगे जहां पर ये जहां से होके गुजरेगा। ये देखिए यहां पर ढाका का भी लोकेशन आता है, तो कुछ टाइम यहां से होते हुए ये यहां से निकलेगा। तो बेसिकली दो कंट्रीज यानी कि इंडिया और बांग्लादेश, दो कंट्रीज को ये कवर कर रहा है। टोटल इस पूरे रूट की जो लेंथ है वो 3200 किलोमीटर की है और इसको तय करने में यहां पर 51 डेज का यहां पर टाइम लगेगा। टोटल अगर पर्यटन स्थल की बात करें तो 50 पर्यटन स्थल इसमें जो भी यात्री हैं उनको यहां पर घुमाया जाएगा। इसका मेन फोकस क्या है, देखिए मेन फोकस इसका यह है कि भारत के अंदर जो टूरिज्म है, टूरिज्म में भी बेसिकली क्रूज टूरिज्म यानी कि नदी के पर्यटन की बात करते हैं तो उसको बहुत ज्यादा बूस्ट करना है यहाँ पर। जो भी इन सारे शहरों की बात करें, वाराणसी, पटना, कोलकाता, तो इन सब जगह पर जो इंपॉर्टेंट लोकेशन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट लोकेशन कैसी हो सकती है, वो कोई नेशनल पार्क हो सकता है, वो हिस्टोरिकल प्लेस हो सकते हैं जिनसे भारत के इतिहास के बारे में पता चलता है। यहाँ पर कोई आर्ट एंड कल्चर का इंपॉर्टेंट प्लेस हो सकता है, यहाँ का खान पान, यहाँ की कला संस्कृति, इन सारे इंपॉर्टेंट लोकेशंस घुमाए जाएंगे यहाँ पर यात्रियों को। भारत की इतिहास को, प्राचीन भारत के इतिहास को यहाँ पर प्रोपेगेट करा जाएगा, विश्व के पटल पे रखा जाएगा। तो उसका एक बहुत अच्छा टूल ये जो क्रूज शिप है वो स्टार्ट होगा। देखने में ये क्रूज शिप कुछ ऐसा लगेगा। यहाँ मैंने इंपॉर्टेंट जो फैक्ट्स हैं इसके बारे में वो आपको मेंशन कर दिए हैं, तो आप इसको देख सकते हो। अब जैसे यहाँ पर माजुली के बारे में बात कर रहे हैं, बिहार स्कूल ऑफ योग की बात कर रहे हैं, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की बात कर रहे हैं, तो ये सब लोकेशंस इंपॉर्टेंट हैं जो यहाँ पर पर्यटकों को दिखाई जाएंगी, जिनसे भारत के बारे में, भारत के अमूल्य संस्कृति है, अमूल्य इतिहास है, उसके बारे में यहाँ पर परिचय कराया जाएगा। ये कुछ फैक्ट्स हैं, उनके बारे में याद रखिएगा कि 62 मीटर इसकी लेंथ है, 12 मीटर चौड़ा है। टोटल यहाँ पर 3 डेस्क बनाए, बनाए गए हैं, ठीक है। अगर यात्रियों की बात करें तो यहाँ पर 36 टूरिस्ट एक बार में यात्रा कर सकते हैं, इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। वापस लौटते हैं अपने प्रश्न पे। एमवी गंगा विलास भारत में बनने वाला पहला स्वदेशी निर्मित क्रूज है, एकदम सही हो जाता है ये कथन। अगर इसके निर्माण की बात करें, आई डब्ल्यू ए आई, ठीक है, इनलैंड Waterway authority of India कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर ये आता है? ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के अंतर्गत, ठीक है। इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो ये आपको नोएडा में देखने को मिलेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें आपको बता रहा हूं, ये सब अपनी कॉपी में नोट करते चलिएगा। तो इसी के योगदान से ये बनाया गया है, तो पूरी तरीके से इंडिजीनियस है। एमवी गंगा विलास पोत की लंबाई चौड़ाई मैंने आपको बताई, एकदम सही कथन है। जहाज प्रदूषण मुक्त तंत्र और शोर नियंत्रण तकनीकों से लैस है, ये भी इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट ने ये सारी चीजें देख कर ही इसका निर्माण करा है। तो यहां पर तीनों ही कथन सही हो जाएंगे, तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी। अगला प्रश्न ब्राजीलिया घोषणा के संबंध में है, कौन से कथन सही है, इसको लगाने का प्रयास करिए। अब देखिए ये चर्चा में क्यों आया, क्योंकि ब्राजील के अंदर एक हाई कॉन्फ्रेंस मीटिंग स्टैब्लिश करी गई है, जिसका मेन उद्देश्य है कि भाई सड़क पे जो दुर्घटनाएं हो जाती हैं, ठीक है, उनको किस तरीके से कम करा जा सकता है। अब आपको याद होगा जो ब्राजीलिया घोषणा थी, बेसिकली ये 2011 की बात करें तो 11 से लेकर 2020 तक, यानी कि एक दशक में इनको क्या करना था कि जितनी भी सड़क दुर्घटनाएं होती हैं किसी भी देश में, रोड एक्सीडेंट्स होते हैं ना, तो उसमें 50% की कमी लानी थी। 2015 में जब इसकी मीटिंग हुई थी तो ये टारगेट बनाया गया था और भारत भी इसका सदस्य बन गया था 2015 में। तो इस फैक्ट को याद रखिएगा कि 50% करना था 2020 तक। और बेसिकली अगर ये भी पूछा जा सकता है कि ब्राजीलिया घोषणा जो है वो किस चीज से संबंधित है, तो ये रोड एक्सीडेंट को किस तरीके से कम कर सकते हैं, या यहां पर परिवहन की बात करते हैं तो सतत परिवहन को कैसे यहां पर यूज कर सकते हैं, इसके बारे में भी ये घोषणा पत्र बात करता है। इसका उद्देश्य हाइड्रोफ्लोरोकार्बन और उसके उत्पादन खपत में कटौती करना है, तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। 2015 में भारत इसका हस्ताक्षरकर्ता देश बन गया, ये एकदम सही हो जाएगा। तो यहां पर बी स्टेटमेंट सही हो जाएगा, केवल दो। चलिए मेरे को कमेंट करके बताइए हाइड्रोफ्लोरोकार्बन इसको कम करने के लिए हमने कौन से प्रोटोकॉल बनाए हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन से कथन सही हैं। भारत में निजामों का परिवार उज्बेकिस्तान के समरकंद के फारसी आबिद खान के वंशज हैं। हैदराबाद एक सहायक संधि पर हस्ताक्षर करके सबसे पहली रियासत था। ऑपरेशन पोलो के समय मुकर्रम जाह हैदराबाद का निजाम था, इसको लगाने का प्रयास करिए। देखिए न्यूज चर्चा में आई है, मुकर्रम जाह जो है ये बेसिकली टर्की में रहते थे और 89 वर्ष की उम्र में इनका देहांत हो गया है, इस वजह से ये न्यूज चर्चा में आ गई। अब हैदराबाद जो है वो ब्रिटिश काल की बात करें, यानी कि मॉडर्न हिस्ट्री की बात करें, तो हमारे हिस्ट्री के सिलेबस में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लोकेशन बन जाता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इसकी हिस्ट्री रही है अपने आप में। आपको सबने सुना होगा ऑपरेशन पोलो के बारे में। यहाँ पर सरदार पटेल के द्वारा 1948 की बात करें, आर्मी भेज के यहाँ पर इसको सरेंडर करवाया गया था और वापस इंडिया में शामिल करा गया था। दूसरा यहाँ पर एक चीज याद रखिएगा कि हैदराबाद में ना उस टाइम पे जो निजाम थे उनका नाम था उस्मान अली खान। वापस लौटते हैं अपने प्रश्न पे, तो ये पहला कथन सही हो जाता है, जो भी हैदराबाद में निजाम का परिवार है वो उज्बेकिस्तान के समरकंद में आबिद खान के वंशज हैं। हैदराबाद जो था वो सहायक संधि पे साइन करने वाला पहला रियासत थी, ये भी एकदम सही हो जाएगा। सहायक संधि आपको पता होनी चाहिए, ये वेलेजली के कार्यकाल में लाए गए थे। इसमें बेसिकली करना क्या होता था, सहायक संधि में इन्होंने बोला था रियासतों से कि आपकी रक्षा हम करेंगे, और उस रक्षा करने के पॉइंट पे जो भी राज्य या रियासत होती थी उनका जो फॉरेन पॉलिसी थी वो ये लोग अपने पास रख लेते थे। यानी कि आप विदेशों से आपके कैसे मित्र संबंध होंगे वो ब्रिटिश डिसाइड करेंगे। यहां तक कि किसी यूरोपी को भी आप अपनी सेवा में नहीं रख सकते थे। कई बार आपने देखा होगा यहाँ पर जो प्रोविंस थे वो क्या करते थे, कई सारे यूरोपियों को, फ्रांसीसियों को अपने तोप खाने में या अपनी सेना को ट्रेनिंग करने के लिए रखते थे। तो ये ब्रिटिश ने पूरी तरीके से यहाँ पर बैन करने का प्रयास किया था। सबसे पहले साइन किसने करे थे, हैदराबाद ने। इसके बाद अगर बात करेंगे तो मैसूर राज था, फिर तंजौर आया था, फिर उसके बाद अवध था, फिर पेशवा था। तो ये भी सीक्वेंस आपको याद रखना है। ऑपरेशन पोलो के टाइम पे मैंने आपको बताया यहाँ पर उस्मान अली खान थे, ना कि मुकर्रम जहां। तो ये वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, बाकी दोनों स्टेटमेंट सही हैं। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी। 2022 की प्रारंभिक परीक्षा में प्रश्न आया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए मैं हमेशा जब भी आपको सीएनए पढ़ाता हूं या फिर कुछ भी आपके लेक्चर लेता हूं तो आपको ये बताता हूं कि भाई मैपिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ भी करंट में आप पढ़ते हो, मेरी कोशिश ये रहती कि आपको मैप में उस लोकेशन को जरूर दिखाऊं। मैं भी आपसे यही उम्मीद करता हूं कि आप अपना ना एटलस तो अपने पास एकदम ऑक्सीजन की तरह रखिए, जहां भी जरूरत पड़े तुरंत एटलस का उपयोग करिए। एक तरफ दे रखी आर्द्र भूमि, दूसरी तरफ दे रखी उसकी लोकेशंस। होकेरा आर्द्र भूमि मोस्ट इंपॉर्टेंट, लिखा हुआ है पंजाब। अब इसको लगा लीजिए पॉज करके, मैं आपको डायरेक्टली इसका बताता चलता हूं। तो होकेरा आर्द्र भूमि पंजाब में ना होके कहां पर है, ये जम्मू कश्मीर में पड़ेगी। रेणुका आर्द्र भूमि की बात करते हैं तो ये एकदम सही है, हिमाचल प्रदेश के अंदर है। रुद्र सागर की बात करेंगे तो त्रिपुरा है। देखिए त्रिपुरा से एक चीज मैं आपको और बताता हूं, जितने भी ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हैं इसके अंदर जो भी नेशनल पार्क हैं, जो भी यहाँ पर रिवर्स हैं, जो भी यहाँ पर पर्वत आते हैं, ठीक है, इसके अलावा वेटलैंड है, ठीक है, ये सारी चीजें, और इनके अलावा जो भी ये हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स वगैरह लगे होते हैं ना नॉर्थ ईस्ट के अंदर, ये मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो नॉर्थ ईस्ट को आप अच्छे से इसकी पूरी ज्योग्राफी आपको पता होनी चाहिए। संस्था कोता झील की बात करते हैं तो ये केरला में आती है, तमिलनाडु में नहीं आती है। तो यहाँ पर दो हमारे रेणुका और रुद्र सागर, ये ऑप्शन सही हो जाते हैं। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी। केवल दो युग्म यहाँ पर सही है। चलिए अब आज के तथ्य पे बात करते हैं। ये बात करेगा बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 के बारे में। देखिए अभी रिसेंटली हुआ क्या है, यहां पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अक्टूबर 2022 में एक बेंच बैठी थी और उसने इस अपील को एक्सेप्ट किया था। किस अपील को? जब भी विवाह की बात आती है तो यहां पर जो पर्सनल लॉज होते हैं, ठीक है, और दूसरा जो यहां पर लॉ है बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम, तो इन दोनों के बीच में जो विवाद चलता है उसको हैंडल करने के लिए, उसको उसमें क्या सॉल्यूशन निकाला जा सकता है, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट में वापस से इसमें बेंच बैठी है, जहां पर हमारे chief justice of India D Y Chandrachud हैं, ठीक है, ये इस चीज को रिव्यू करेंगे। अब इसमें क्या निर्णय आएगा उसके बारे में बाद में बात करी जाएगी। हालांकि देखिए हुआ क्या है, मुद्दा क्या था, मुद्दा यह था कि यहां पर आपको पता होगा लास्ट ईयर पंजाब और हरियाणा जो हाई कोर्ट है, ठीक है, उसने एक अपना निर्णय दिया था। वो निर्णय क्या था, 26 वर्ष के एक मुस्लिम व्यक्ति ने 16 वर्ष की एक लड़की से विवाह करा है यहाँ पे, ठीक है।
और इसी विवाह को चैलेंज किया गया था हाई कोर्ट में। बेसिकली क्या था कि ये जो महिला थी ये हाई कोर्ट में चली गई थी और वो चाहती थी कि उसको अपने हस्बैंड के साथ ही रखा जाए, जबकि जो पंजाब पुलिस थी उसने लड़की की कस्टडी अपने अंदर ले ली थी, क्योंकि यहाँ पर पंजाब पुलिस का कहना था कि लड़की क्या है, वो एक माइनर है। जाहिर सी बात है 18 वर्ष से कम यहाँ पर लड़की थी तो वो वो माइनर कैटेगरी में आई। बट यहाँ पर हाई कोर्ट ने यहाँ पर यह निर्णय दिया था कि भले ही वो माइनर है बट वो अगर प्रिंसिपल ऑफ जो मुस्लिम लॉज हैं उनकी बात करते हैं तो वो प्यूबर्टी जिसको बोलते हैं, प्यूबर्टी का मतलब क्या होता है, एक ऐसी शारीरिक अवस्था जब जो भी व्यक्ति का शरीर होता है वो इतना विकसित हो जाता है कि उसके अंदर कैपेबिलिटी आ जाती है रिप्रोडक्शन करने की, ठीक है, प्रजनन करने की, तो उसको प्यूबर्टी स्टेज बोलते हैं। तो वो जो महिला है वो प्यूबर्टी स्टेज को क्रॉस कर चुकी है, इस वजह से ये जो शादी है ये पूरी तरीके से लीगल है। और ये शादी लीगल है तो उस महिला की चूंकि उसने फ्री विल में काम किया, उसकी अपनी इच्छा थी विवाह करने की, तो इस फ्री विल को देखते हुए भी और प्यूबर्टी जो मुस्लिम लॉ का है उसको दोनों को देखते हुए यहाँ पर हाई कोर्ट ने इस मैरिज को पूरी तरीके से वैलिड करार दिया। बट यहाँ पर मुद्दा यही उठ जाता है कि जब हम लोग बात करते हैं बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम की, तो इस अधिनियम 2006 के अंडर में 21 वर्ष होनी चाहिए वो पुरुष की एज होनी चाहिए और 18 वर्ष होनी चाहिए वो महिला की एज होनी चाहिए। इससे कम जो होता है उसको बाल विवाह की श्रेणी में रखा जाता है, यानी कि चाइल्ड मैरिज, और बाल विवाह को यहाँ पर दंडनीय अपराध माना गया है। तो दोनों ही लॉज जो हैं, या तो इस एक्ट की बात कर लें या पर्सनल लॉ की बात कर लें, तो दोनों आपस में एक दूसरे के प्रति कॉन्ट्राडिक्ट होते हैं। तो इसीलिए यह मुद्दा उच्चतम न्यायालय के पास गया। अब देखना यह है कि उच्चतम न्यायालय इस मुद्दे पर क्या निर्णय सुनाता है। तो आज के सेशन में बस इतना ही रखते हैं। आज मैं आपसे दो प्रश्न पूछूंगा। कल मैंने आपका साइंस टेक का लेक्चर लिया था, मैं उम्मीद करता हूं कि सभी लोगों ने वो लेक्चर देखा होगा। एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं टेंट सिटी से संबंधित। आज जो विला चर्चा में आया है तो इसी विला से संबंधित दूसरी न्यूज भी है टेंट सिटी। मेरे को कमेंट करके बताइए ये क्या है, क्यों फेमस है। दूसरा प्रश्न मैं अपने कल वाले सेशन से पूछूंगा। कल मैंने आपको अल्जाइमर के बारे में बताया था, मेरे को कमेंट करके बताइए अल्जाइमर में एक प्रोटीन का नाम मैंने लिया था जो इस रोग का जिम्मेदार प्रोटीन कहा जाता है, और दूसरा इसके लिए जो वैक्सीन के बारे में मैं आपको बता रहा था उसको बोला जा रहा है मोनोक्लोनल, तो इसका मतलब क्या होता है, इस प्रोटीन का नाम बताना है और मोनोक्लोनल एंटीबॉडी का क्या मतलब होता है, इसका अर्थ आपको बताना है कमेंट करके। तो मैं आशा करता हूं आज का सेशन मैंने जो टू द पॉइंट आपको चीजें बताने की कोशिश करी है आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। आपसे मुलाकात होगी Daily Quiz के अगले सेशन में कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक आप अपनी पढ़ाई करते रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे और मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट अपने माता-पिता का बहुत सारा ध्यान रखेंगे। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।